गुद मॉर्निंग एवरिवन नमस्कार मैं अंकिता शर्मा एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं सेफ शॉप की ओनलाइन स्किलब फ्रेनिंग प्रोग्राम में लिवर हमारी बॉडी के सबसे इंपॉर्टन ओर्गन में से एक है और उसी की हेल्थ के बारे में आज हमारी कॉली मिस रंजना हमें जानकारी देंगी जो की सेफ शॉप में पिछले 5 साल से वर्क कर रही है तो आईए शुरुबात करते हैं अपने इस प्रेजेंटेशन की इस स अमस्कार सबसे पहले तो थैंक यू कि आज आप सभी लोग लिखाए हैं आपने प्रोड़क के बारे में जानने के लिए लिवर हमारे शरी का जरूरी हिस्सा है यह हमारे शरी में पावर हाउस की तरह काम करता है क्योंकि हम जो कुछ भी खाते हैं उच में कुछ निट्रें पहुंच सकते हैं और इससे शरी के बाकि सभी अंग को भी नुपसान पहुंच सकता है इसी लिए हमारे शरी में लिवर का सही तरह से काम करना ज़रूरी है तो इनी बातों को ध्यान में रखते हुए भी सेप शॉप लेके आए हैं हाउमा का लिगो केर सिरफ जो कि हमारे ल ..मद्राचडी बूटियों से तेयार किया गया है यह लिवो केर सिरफ 200- Pocc ह्जो की जोकी डाव ilht care company ने तेयार किया है यह कंपनी हिमाचल प्रदेश के कामड़ा में स्थीर्ट है और यह कंपनी काफी पुरानी कंपनी है यह कंपनी सिर्फ लीवोकेर ही नहीं बनाती बलकि हमारी हैल्थ से चुड़े और भी कई सारे हर्बर प्रोटक्स बनाती है तो आज के इस ट्रेडिक सेशन में मैं आपको हम लिवोकेर सिर्फ के बारे में वो सभी बाती बताऊंगे जो की मेरे पास है वो सभी जानकारी तोंगी जो मेरे पास है और इसके अलावा लिवर का हमारी बॉड़ी में क्या रोल है हम इसके बारे में भी बात करेंगे और लिवर कमजोर होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं क आउमा लिवोकेर सिरप में कौन-कौन सी 15 जड़ी गूटियों का इस्तिमाल किया गया है और इस लिवोकेर सिरप की डोसिस कैसी लेनी है हम इसके बारे में भी बात करें लिवर हमारे शही में खाने को पचाने से लेकर उसे डिटॉक्सिफाई करने तक का काम करता है इसके अल लिवर का परपैक्ली कामना कर पाने के कुछ पॉसिबल कारण हो सकते हैं और कुछ सिम्टम्स हो सकते हैं जिनके बारे में मैं आपको पताने जारे हूं और लिवर के जो लिवर कम जोरूर के कुछ जो कारण हो सकते हैं उसमें हमारा खराब लाइफस्टाईल और हमारा जो खान पान हैं वो भी शामिल है लेकिन लिवर की एक खास्यत भी होती है कि अगर हमारे लिवर का कुछ हिस्सा डैमेज हो जाए या खराब हो जाए तो लिवर उसे सेल्फ रिपेर भी कर सकता है तो आए सबसे पहले लिवर कमजोर होने की कानों के बारे में जान लेते हैं जैसे ज़्यादा शराब पीना कमजोर इम्यून सिस्टम डायबिटीज और शरी में हैपेटाइटिस बी और सी जैसे इंफेक्शन का हो जाना इसी लिए जो चीजे हमा इसको स्टॉंग बनाए और अगर डाबिटीज है या आपका जो अपना जो वजन है उसको भी कंट्रोल में रखी और अगर आपको हैबिटाइटीज है तो इसके लिए डॉक्टर से सला ले अब हम बात करते हैं लिवर की सिम्टम के बारे में कि लिवर कमजोर होने पी कौन पीला हो सकता है तो अगर आपको यह लक्षन अपने शरीज में नजर आते हैं तो आप एक बार अपने डॉक्टर को भी दिखाएं और इन्हीं लक्षनों में एक लक्षन और भी शामिल है कि आपका जो पेट है उसमें सुजन भी हो सकती है तो यह लक्षन होने पर अपने डॉक्टर को जरूरी है अब मैं आपको हमा लिवर केर से सीरप में कौन कौन से जड़ी बूटियों का इस्तमाल किया गया है उनके क्या बेनेफिट्स है उसकी बारे में बताने जारी है इन जड़ी बूटियों में जड़, पल, पूल, पत्ते, बीज, ये सभी चीज़ें हमारे लिवर और उसे जुड़ी समस्यां को दूर करने में मदद करती हैं इसमें नागर मोठा, गुलाब की पंकुडियां, सेनना, हरड, बहेडा, कचूर, आमला, जीरा, सौंप, काकुमाची, पुनलनवा, पुटकी, कालिमिज, हिंसरा और कासनी शामिल है ये लिवो केर, ये लिवो केर सिरफ इन पंदरा उस्टियों से मिलकर बना है, जो कि दीपन और पाचन का काम करती है, सबसे पहले में आपको दीपन और पाचन के बारे में बता लेकि लिए, दीपन उस्टियां वो उस्टियां होती है, जो कि हमारे भूप को बढ़ाने का क करती हैं जैसे कि सोव और और अब ये लिवर के लिए किस तरफ से फायदे मंद हैं हम इवर इसके बारे में चान लेते हैं एक तो ये खाने को पचाने का कांड़ा है दूसरा ये लिवर सेल्स को प्रोटक करने का कांड़ा है और सबसे बड़ी बात ये हमारे लीवर को सही तरह से काम करने में मदद करता है और इन सब के लावा ये immunity को strong करने का काम भी करता है अब मैं आपको इस लीवो केर सिरप को यूज करने का तरीका बताने चाहरे हूँ कि इसकी डोसेस आपको कैसे लेनी है आप एक से दो चमच रोजाना दो से तीन बार ले सकते हैं लीवो केर सिरप को इस्तमाल करने से पहले बाटल को इबर अच्छे से ही लाए और बाटल को हमेशा सूखे और ठंडे स्थान पर रखें इसके लावा इसे सूरस की रोशनी से दूर रखें अब लास्ट में मैं आपसे यही करूंगी कि हम अपनी हेल्थ पर काफी रुपे खर्च करते हैं लेकिन अगर हम अपना एक हेल्दी लाइफस्टाइल अपना ले तो काफी हद तक हम बिमार होने का रिस्ट कम कर सकते हैं और इसके अलावा इन खर्चों से भी बचा जा सकते हैं इसलिए अपनी हेल्थ का ज्यान रखें थांक यू थांक यू सो मच रंजना हमें सेव शॉप के इस शांदर प्रड़क्ट के बारे में इतनी डीटेल जानकारी देनी के लिए कि यह और शिदी आयरवेदा के खजानों में से एक है आशा करती हूँ आज के यह सेशन आप सभी के लिए लाप दायक रहो होगा मैं एक बार फिर आप सभी से रिक्वेस्ट करोंगी कि आप इस प्रड़क्ट से रिलेटेड अपने जो भी क्वेस्टन्स हों डाउट्स हों मोह हमारी ट्रेनिंग एमेल आईडी ट्रेनिंग यादरेट सेफशोपिंडिया.com के शेयर कर सकते हैं मैं और मेरी टीम पूरी कोशिश करेगी आपके सभी क्वेस्टन्स और डाउट्स को आंसर करने का तो आज के लिए बस इतना ही अब हम आपसे नेक्स सेशन में मिलेंगे किसी और नई प्रेड़ ट्रेनिंग के साथ. Thank you so much.